जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with M S P P channel पर। दोस्तों ये Environment and Ecology का ये नई नई सीरीज है प्रश्नों की, ठीक है। इसमें सारे क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर में कहीं ना कहीं आए हुए हैं ये, और महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। अपने U P P C, U P triple S C, C D S या किसी भी जो भी जितने भी टाइप के I S के, यू पी एस सी के एग्ज़ाम्स जितने भी होते हैं, सभी में कहीं ना कहीं ये प्रश्न आए हुए हैं, ठीक है। ये उस प्रश्नों की सीरीज है ये, ठीक है। तो ये, ये क्या है ना, ये अपनी जो परीक्षा वाणी है उसकी ये सामान्य अध्ययन विशेषांक की सीरीज है ये, ठीक है। तो इसमें जो भी प्रश्न है उसको सॉल्व करते चलेंगे, पढ़ते चलेंगे इसको, ठीक है। और कुछ डिटेल्स होगा तो उसको भी मैं बताता चलूँगा आपको, ठीक है। तो इन प्रश्नों के माध्यम से जो है आपका काफ़ी कुछ जो है ecology, environment and ecology cover हो जाएगा, जो कि लेखपाल या वीडियो या यूपी UPPSC, ये जो भी हैं, जितने भी एग्ज़ाम आने वाले हैं आगामी दिनों में, उन सब में ये महत्वपूर्ण होंगे, ठीक है। तो इसको आप चैनल में अगर आप नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और उससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले वीडियो को, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी संकल्पना गलत है? ये राजस्थान सर्विसेज में आया हुआ है, आरएएस में। पर्यावरण की कार्यप्रणाली प्राकृतिक नियमों से संचालित होती है, तो सही है। पर्यावरण के तत्वों में पार्थिव एकता विद्यमान है, सही है, ठीक है। पर्यावरण भौतिक संसाधनों का भंडार है लेकिन जैविक संसाधनों का नहीं, तो क्यों नहीं है भाई, जैविक संसाधन तो है, तो यही गलत है, ठीक है। चलिए, पर्यावरणीय व्यवस्था में स्वयं संवर्धन क्षमता विद्यमान होती है, ठीक है। तो ये सारे सही हैं, यही एक गलत है, यानी कि इसका आंसर ये पूछा गया, गलत पूछा गया है तो यही वाला गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी व्यवस्था प्राकृतिक नियमों से संचालित नहीं होती है? तो इसमें पूछा है कि कौन सी व्यवस्था है ऐसी है जो प्राकृतिक नियमों से संचालित नहीं होती। तो देखिए, खाद्य श्रृंखला होती है, ठीक है, ऊर्जा का प्रवाह भी होता है वो प्राकृतिक नियम से ही, जैव भू रासायनिक चक्र भी होता है, जैव भू रासायनिक चक्र भी जो है प्राकृतिक ही होता है, ठीक है। मानव प्रेरित पारिस्थितिकी तंत्र ये ऐसा है जो कि प्राकृतिक नहीं होता, इसमें तो क्योंकि लिखा ही हुआ है मानव प्रेरित, तो आपको ऐसे ही समझ में आ जाएगा कि मानव प्रेरित है तो उसमें प्रकृति का कोई वो नहीं है, ठीक है। हस्तक्षेप, हस्तक्षेप का मतलब ये है कि वो प्रकृति के नियमों से नहीं चल रही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कथन और कारण। पर्यावरण अपार शक्ति का भंडार है, ठीक है, सही बात है। अब इसको ऐसे प्रश्नों को आप पहला प्रश्न पढ़िए, जो कथन दिया हुआ है, पर्यावरण अपार शक्ति का भंडार है क्योंकि, क्योंकि लगा के दूसरा उसका जो कारण है वो पढ़िए, क्योंकि पर्यावरणीय शक्तियों एवं प्रक्रियाओं के फलस्वरूप पर्यावरणीय तत्वों का निर्माण होता है, तो सही बात है, यानी कि और उसी की वजह से पर्यावरण शक्ति, पर्यावरण अपार शक्ति का भंडार भी है, तो यानी कि वो कथन कारण दोनों सही हैं और कारण जो है वो उसकी व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है। तो सही है, ये दोनों सही हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन कथन इसमें से असत्य है? थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक, आप लोगों को भी दिखाई देगा, मैं ही सिर्फ देख रहा हूँ, <laughs> ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं। पर्यावरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो बताइए इसमें कौन सा कथन, देखिए पढ़िए। जैवमंडल पर्यावरण के अंदर अध्ययन की आधारभूत इकाई है, ठीक है, सही है, इकाई है वो। जैवमंडल में भौतिक एवं जैविक दोनों तत्व विद्यमान हैं, सही है, हमने ऊपर पढ़ा। हरे पौधे अपने मृत अवयवों को अपघटित कर सकते हैं, तो हरित पौधे थोड़ी करते हैं, ठीक है। आप देखिए उनके लिए जो होते हैं विघटनकारी जो ये होते हैं, जो जिनको बैक्टीरिया या विघटन करने के लिए अलग से जीव होते हैं, ठीक है, अपघटक जीव जिनको बोलते हो आप, ठीक है, तो वो होते हैं। तो वो इनको जो इनके अवयव होते हैं मृत अवयव, उनको अपघटित करते हैं, तो वो अपघटक जीव कहलाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए नीचे लिखा भी हुआ है, और वो अपना अब बोल रहे हैं अपघटक जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते, तो ठीक ही है, वो कहाँ से बना पाएंगे, वो तो वही उन्हीं मृत चीज़ों पर और इन सब चीज़ों पर निर्भर होते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसका आंसर जो होगा वो होगा सी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वनों के काटने का परिणाम क्या होता है? अब देखिए इनमें सब में देखते जाइएगा, ये सारे प्रश्न कहीं ना कहीं किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं, ठीक है, मैक्सिमम प्रश्न, कुछ एक को छोड़ के मैक्सिमम प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। तो वनों के कटाई के परिणाम क्या हैं? वर्षा वन, वर्षा और नमी में वृद्धि, तो ऐसा होता है क्या? मिट्टी का क्षरण एवं अनियंत्रित बाढ़, ठीक है, उष्णता में कमी और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए वनों का जो काटने का परिणाम है मुख्यतः उससे होता है कि आ, मिट्टी का क्षरण होगा और अनियंत्रित बाढ़, जो भी आप अभी देख रहे हैं बाढ़, ये चरम जो मौसम के जो चरम गतिविधियां देख रहे हैं आप, वो सब इन्हीं की वजह से है, ठीक है। पेड़ों की कटाई हो रही है, प्लस जो जीवाश्म ईंधन का मतलब अनर्गल एकदम से इस्तेमाल हो रहा है, धुआं अंधाधुंध इस्तेमाल हो रहा है, प्रयोग हो रहा है, इस वजह से जो आ, क्या उसको ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, वो बढ़ रहा है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है और आप उससे उससे जो है मौसम की प्रवृत्ति जो है बदल भी रही है, तो ये सब देखने को मिल रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वृक्षों तथा वनों को काटने से किस प्रकार की हानि होती है? तो किस प्रकार की हानि होगी आप बताइए। तो इसमें देखिए सभी प्रकार की हानि होगी, वायुमंडलीय हानि भी होगी, उसमें परिवर्तन होगा, पर्या प्रदूषण का खतरा भी बढ़ता है और भूमि संरक्षण तो मतलब क्षरण होता ही है उसका। तो ये इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवों के पारिस्थितिक कारकों का योग पर्यावरण है।
तो ये किसने कहा है? ये कथन किसका है? जीवन जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है। ये फिटिंग महोदय का, ठीक है, ए फिटिंग महोदय, याद रखिएगा इसको। अधोलिखित में से भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है, कौन सा नहीं है भौतिक? तो भूमि का रूप है भौतिक, मिट्टियां भी भौतिक में ही आता है, खनिज भी आता है इसमें, ठीक है। बस्तियां जो है ये नहीं आती हैं, ये भौतिक वातावरण के तत्व में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सतत व स्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबद्ध है? तो ये देखिए I S ninety four में पूछा गया क्वेश्चन है ये, किस प्रकार की अवधारणा से ये संबद्ध है? तो बताइए इसमें से। ये नवनियतिवादी अवधारणा से संबद्ध है ये, सतत एवं स्थायी विकास, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण एक अविभाज्य समष्टि है, ठीक है, अविभाज्य में जिसकी रचना होती है, तो पर्यावरण में क्या है? भौतिक, जैविक और सांस्कृतिक तत्वों के पारस्परिक क्रियाशील तंत्रों से, उसी से पर्यावरण की रचना होती है, ठीक है। भौतिक, जैविक, रासायनिक, सांस्कृतिक तत्वों के तत्वों वाले पारस्परिक क्रियाशील के तंत्रों से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान समय में वन्य क्षेत्र उसे कहा जाता है जहां, एक मिनट, जहां प्रकृति में मानव क्रियाओं द्वारा परिवर्तन हुआ है। मतलब ऐसा क्षेत्र जहाँ पे मतलब मानव क्रियाओं से उसका परिवर्तन हुआ है, वो पचास प्रतिशत से कम है अगर वहाँ पे, तभी वो वन्य क्षेत्र उसे कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन है? पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन है? तो ये हैं कार्ल रिटर महोदय, ठीक है, याद रखिएगा इसको। इस एस एस सी में पूछा गया है ये, ठीक, S S C C G L में जो होता है ना, एस एस सी 2003 में, उसमें पूछा गया था ये। पर्यावरण निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन है? तो कार्ल रिटर, याद रखिएगा। पर्यावरण से अभिप्राय है, पर्यावरण से क्या अभिप्राय है? देखिए इसमें से अगर सारा पढ़ेंगे तो सभी आपको पर्यावरण से ही संबंधित लगेगा, ठीक है। भूमि, जल, वायु, पौधे, पशुओं एवं प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है, उन पूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक सम, समय बिंदु पर घेरे हुए होती हैं, ठीक है। भौतिक, जैविक एवं सांस्कृतिक तत्वों के अंतःक्रिया जो अभी पीछे मैंने पढ़ा दसवें क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये सभी मिलके जो है ये पर्यावरण का ये परिभाषा ही है, मतलब इसके, इसके पर्यावरण के अंतर्गत ही आएंगी। तो ये इसका आंसर होगा डी, ठीक। चलिए, संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2002 को किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था? किसका घोषित किया था ये 2002 को? तो ये सतत विकास के लिए घोषित किया था ये, ठीक है। ये उत्तराखंड पीसीएस में आया हुआ है। सतत विकास की आवश्यकता क्यों है?
सतत विकास के लिए, सतत विकास के लिए आवश्यक है, क्या चीज़ आवश्यक है? तो ये भाई जैविक विविधता का संरक्षण करोगे तभी तो प्रदूषण का निरो, निरोध एवं नियंत्रण करोगे और निर्धनता को भी घटाओगे। तो ये सभी हैं, ठीक है, ये सतत विकास में ही आते हैं, ठीक। चलिए, पारिस्थितिकी तंत्र को एक टिकाऊ जैव समूह कहलाता है। पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समूह कहलाता है, क्या कहलाता है? तो इसमें देखिए आप बताइए क्या कहलाता है वो? क्लाइमेक्स, ठीक, यानी चरम अवस्था, वो एक टिकाऊ जैव जैव अवस्था कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। धारणी विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है? धारणी विकास किसके उपयोग में, उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है? तो ये जो प्राकृतिक संसाधन है उन्हीं से ये धारणी विकास निकलकर सामने आता है। धारणी विकास का क्या मतलब है कि आप अभी की आवश्यकताओं, अपने जो प्राकृतिक संसाधन है उनको तो आप प्रयोग कीजिए, अभी के आवश्यकताओं के अनुसार प्रयोग कीजिए, लेकिन इस प्रकार प्रयोग कीजिए कि जो भविष्य में जो हमारी पीढ़ियां आने वाली हैं उनकी भी, उनकी भी ज़रूरतों को पूरा कर सकें ये प्राकृतिक संसाधन, उसी को धारणी विकास कहते हैं। तो उसी से संबंधित है ये, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में धारणी विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पादन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? तो भाई आप धारणी विकास की बात कर रहे हैं तो उससे तो जल, जल उत्पादन जो हाइड्रो पावर प्लांट होते हैं वही होते हैं, क्योंकि उससे कोई आपका नुकसान भी नहीं होता है और पानी का यूज़ भी होता है, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये बहुत बार आपको पता ही है, पूछा भी गया है कई बार ये। निम्नलिखित में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से नहीं है? तो ये वातानुकूलन, बाकी सबसे है ये धरणी विकास, गरीबी कम करना, कागज़ के थैलों का प्रयोग, ये वातानुकूलन ये जो है इससे पर्यावरणीय सुरक्षा से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में और भी क्वेश्चंस लेकर आऊँगा मैं, आज के लिए इतना ही रखते हैं इस, इस वीडियो में, ठीक है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया है, तो पसंद अगर आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट कीजिए, ठीक है। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन है, नया वीडियो जो भी मैं डालूंगा आपको नोटिफिकेशन उससे मिलता रहेगा। और आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मोटिवेशन जो है वो हमारा बना रहे, ठीक है। आप लोगों के लिए इसी प्रकार से वीडियो, नए नए वीडियोस, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे जो है विश्लेषण जो है आपको देता रहूँ मैं, जो मेरा अनुभव है वो आपको मैं देता रहूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।